आज मैं आपको बताना चाहता हूं कि घर बेटके कुछ आसान तरीके आजमा के आप कैसे फैट्स कम कर सकते हैं जिसको हम कॉमन भाषा में चर्वी कहते हैं जिसके आप यहां पे देख रहे हो 90 kg मेरा वेट था पहले और अभी मेरा वेट है अल्मोस 57 kg तो आप अर्मोस प्रडियस 32 kg उफ वेट इसमें गाइस मैंने मॉस्टली विजरल फैट्स पर फोकुस किया था तो हमारे बॉर्ड़ी में दो तरगे फैट्स रहते हैं एक रहता है विजरल फैट्स और दूसरा रहता है सब्क्यूटेनियस फैट्स तो चरपी मतलब फैट्स इस तरह के फैट्स होते क्या है Subcutaneous fat वो तरीकी का fat होता है जो आपके skin के under रेता है आपके all over body में आपके skin के under skin के immediate अदर का जो देर रेता है वो रेता है fats का वो इसलिए रेता है क्योंकि वो body को insulation प्रोवाइड करता है cushion प्रोवाइड करता है और हमाने body के ऑंदर skin के ऑंदर जो भी muscles है और bones है, उसको वो protect करता है और energize करने का काम करता है second type का fat है second है जिसकों कहता है visceral fats तो visceral fats guys, यह बहुत unhealthy तरीके के fats रहते हैं, जो अगर ज्यादा हो जाएं तो काफी risky हो सकते है heart attack, diabetes, ऐसे कई तरीके कई तरगे की बिमारिया इससे हो सकती है तो यह fat कहां बे रहते है आपका जो lower belly fat रहता है वो mostly रहता है visceral fat तो कई आपने obese लोग देखे होंगे जिनमें belly बाहर आया है या फिर जिनमें large waist है, जिनका कमर का नाप बहुत ज्यादा है जिनका BMI, body mass index, over weight है वो तरीके के लोगों में यह visceral fats का capacity और visceral fats का जो क्षमता है वो बहुत ज्यादा होता है इसके लिए उनमें यह ज़रूरी रहता है कि वो visceral fats घटाए जल्दी से जल्दी ताकि वो obesity का शिकार ना बने और obesity से आने वाले कई प्रकार की बिमारियों का शिकार ना बने तो guys, visceral fats बेसिकली abdomen में भी रहता है हमारा stomach और chest के बीच का जो portion रहता है chest के मीचे का और stomach के ऊपर का जो बीच का portion रहता है उसको हम abdomen कहते है तो abdomen cavity में यह visceral fat store हुआ रहता है तो अब इसको कैसे नटाना है visceral fats को कैसे कम करना है 10 kg body weight के लिए आपको 1 liter पानी पीना है So for example, अगर आपका body weight है 60 kg तो आपको 5-6 liter तक का पानी पीना है पूरे 24 घंटे में यही पानी अगर आप गरंब करके पीते हो तो वो ज्यादा effective हैगा आपका visceral fat dissolve करने के लिए यह guys आपको कोई भी नहीं बताएगा बट यह बहुत ही बहतरीन तरीका है यह बहुत ही significant तरीका है जिससे आप visceral fat कम कर सकते हो दूसरा आपको आपके diet में थोड़े changes लाने होंगे आपको protein issues diet लेना है हमारा Indian diet है वही आपको continue करना है सिर्फ आपको यह emphasize करना है कि आप ज़्यादा से ज़्यादा protein खा भी रहते हैं वह आपको exclude करना है सिर्फ आप egg white ले सकते हो या फिर आप कोई भी nutritionist का या फिर कोई भी dietitian का protein check follow कर सकते हो nutrition check follow कर सकते हो जिसमें कि सारे nutrients और majority of proteins majority of amino acids रहेंगे जिससे आपका visceral fat कम होते जाएगा और वही fat आपके body में muscle से repress होगा क्योंकि guys आपको muscle की जरूरत है आपको protein की जरूरत है ना कि fat की visceral fat body में उतना ही रहना चाहिए जितना आपकी body utilize कर सके ना कि store करके रखे जिससे obesity होती है या फिर जिससे weight gain होता है तीसरा और बहुत important तरीका है guys आप fiber ज्यादा लो fiber आपको कहां से मिलेगा leafy green vegetables जिसको हम लोग you know, methi, pallak यह जो आप खाते हो अगर आप raw consume करते हो तो उसमें से आपको fiber ज्यादा मिलेगा दूसरी एक चीज है आप fruits ज्यादा खाओ जिसमें से आपको fiber भी मिलेगा और multivitamin भी मिलेंगे vitamin A और कई तरह की vitamin B जो से हम कहते है और कई तरह की multivitamin जिस जो आपको fruits में से मिलेगे but fibers आपको target कर ले है so that आप vegetarian fats dissolve कर से along with that आपको effective तरीका बताना चाहता हो जो कि मैंने भी आजमाया था पहले आप beetroot खा सकते हो दिन में जैसे के आप एक apple खाओ उसी तरीके से आप एक formula बनानो के दिन में आपको beetroot खाना है एक beetroot per day जब भी आप ये करोगे guys आपका body पूरा अपने आप detoxify होते जाएगा poisonous substances जो भी आपके body में रहेगे पूरे remove हो जाएंगे body के बाहर और उसी तरह आपका fiber content body का बढ़ जाएगा और ये regularize करेगा आपका body portion और लास्ट तरीका मैं आपको बताना चाहता हो guys liquid warm water आपको लेना है जो कि आप बहुत ज्यादा hot नहीं रहेगा और बहुत ज्यादा ठंडा भी नहीं रहेगा ठंडा पानी और बहुत ज्यादा गरम पानी उसके बीच में का जो stage रहता है जो कि हम लोग आसान तरीके से consume कर सकते हैं पी सकते हैं उसको बोलते है liquid warm water तो liquid warm water उसमें आपको एक चमच lemon juice add करना है okay एक इंच डालचीन याइड करनी है दो से तीन आपको long डालने है उसमें long या जिसको हम लोग glove purse कहते है okay और आपको थोड़ा सा अध्रब छील के डालना है यह juice जभी आप पियोगे इसको गरम करके जभी आप यह juice पियोगे इसको आपको early morning आप आसन तरीके से कम करेगा और 30 दिनों में आपको definitely effect लिखेगा जैसा मैंने effect पाया है तो guys ऐसे ही कुछ आसन तरीके के साथ मैं आपको वापस मिलूँगा मेरे अगले वीडियो के साथ यह आप ज़रूर ट्राइब कीजएगा कि आपका experience कैसा रहा तिल देन दाईस लाइक शार एक शार एक शार एक जब्राइब सब्सक्राइब का पोसले तरीके